हेलो फ्रेंड्स, आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हमारे साथ हैं Shouvik Roy,
Hello friends.
Deck cadet हैं, बीएससी कर रखी है इन्होंने। तो इनसे पूछेंगे कि बीएससी क्यों की, डीएनएस क्यों नहीं की, पहला सवाल। और काफ़ी सवाल है, आप वीडियो में जुड़े रहिएगा अंत तक। So Shouvik Roy, introduce yourself.
हम्म भाई so I am Shouvik Roy. मैंने बीएससी किया from Kolkata, the Neotia university, जो आपका डायमंड हार्बर में है, वो एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। और फिर उसके बाद मैं 2017 टू 20 बैच था, तो फिर उसके बाद कोरोना वोरोना का चक्कर था, तो फिर उसके बाद एक साल बाद मैंने ये ज्वाइन किया, शिप ज्वाइन किया, और after that sailing is going on. बस यही है भाई।
So Shouvik का भी साइन ऑफ है चार से पाँच दिन में, कंटिन्यूस एक ही सेल चल रही है। आपको पता होगा बीएससी के लिए ट्वेल्व मंथ चाहिए होते हैं सेकंड मिड एग्जाम के लिए, तो इनका कंटिन्यूस चल रहा है सेल, एक साल हो लिया लगभग, तो अभी चार से पाँच दिन में साइन ऑफ है।
हाँ। हम्म।
तो शोविक, आपने एक बेसिक क्वेश्चन है मेरा, डीएनएस क्यों नहीं की, बीएससी क्यों की, मतलब प्रीफर क्यों किया, थोड़ा सा बताइए इस बारे में।
हम्म। हाँ भाई, तो इसका हम बोलेंगे कि देखो, पहली बात तो हम भी सोचे थे कि डीएनएस करेंगे, डीएनएस करेंगे, क्योंकि एक साल का कोर्स है, उसके बाद डायरेक्ट सेलिंग, आपको पैसा मिल रहा है, ट्रेनिंग फी मिल रहा है, और बस मतलब आपको जॉब लाइफ मिल जा रहा है बहुत जल्दी।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन फिर मतलब मैं सोचा था, लेकिन फिर पापा ने बोला कि जो डिफरेंस है, मतलब अभी अभी एक्चुअली जो मेरा पापा ने मुझे बोला कि डीएनएस होता है डिप्लोमा और बीएससी है बैचलर्स। तो I think कि अभी का ज़माना में बैचलर्स का थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यू है जो मुझे लगता है।
बैचलर
तो उस हिसाब से मेरा पापा ने मुझे रिकमेंड किया कि बैचलर्स करो, और फिर मैंने बैचलर्स भी किया।
ये रीजन है।
हाँ।
सो, अभी आपको सेलिंग करते हुए अप्रोक्स ट्वेल्व मंथ हो चुके हैं, जस्ट कंप्लीट होने वाले हैं।
हम्म।
तो आपका जो पिछले ट्वेल्व मंथ में आपने मतलब जो क्या ड्यूटीज़ थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, Deck Cadet क्या क्या करता है शिप पे, वो बताओ।
हम्म। हाँ भाई देखो, तो नॉर्मली Deck Cadets तो आपका वॉच में रहता है, ठीक है ना, चीफ ऑफिसर के साथ ही रहता है। उसका मेन मतलब चीफ ऑफिसर ही कैडेट्स को कंट्रोल करता है। तो एज अ Deck Cadet मैं तो फोर टू एट वॉच पे था, पहली बात फोर टू एट वॉच करता था, लुकआउट्स एंड ऑल।
ओके,
उसके बाद आठ बजे के बाद डे वर्क चालू होता है, तो उसके बाद डेक पे जाके बोसन रहता है, उसके बाद बोसन के अंडर में थोड़ा बहुत काम करना पड़ता है, काम सीखना पड़ता है क्या एक्चुअली चलता है डेक में। डेक का मेन बात है कि रस्ट वस्ट तो होते रहता है, क्योंकि पूरा आपका इसका है, मेटल का है, सब सब चीज़ मेटल का है, तो उसके लिए चिपिंग, पेंटिंग, ग्राइंडिंग, ये सब मतलब रिपेयर मेंटेनेंस मतलब चलते रहता है। तो ये चीज़ हम लोग को करना भी पड़ता है और ऊपर से देखना भी पड़ता है और सीखना भी पड़ता है, क्योंकि बाद में आके हम ही लोग को ये लोग को गाइड करना पड़ेगा, बोसन एंड ऑल।
ये आपकी ड्यूटीज़ है।
हाँ।
तो इसमें स्टेयरिंग का कुछ नहीं होता क्योंकि आप डेक साइड में है तो स्टेयरिंग वगैरह का कुछ?
हाँ देखो, स्टीयरिंग के हिसाब से तो नॉर्मली ये भी लोग करता है स्टीयरिंग, आपका हेल्म्समैन होता है जो शिप पे स्टीयरिंग करता है। तो वैसे हम चाहेंगे तो हम इंटरेस्टेड रहेंगे तो हम अगर बोलते हैं तो वो लोग देता भी है और सिखाता भी है।
तो ये ड्यूटीज़ हो गई। तो बीएससी जो कोर्स है वो कितनी ड्यूरेशन है, क्या फीस है और उसके बारे में थोड़ा ओवरव्यू मतलब, और Best College बीएससी के लिए जो कि एस्पिरेंट है उनके लिए।
हाँ भाई, तो हाँ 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 तो देखो भाई, पहली बात तो मैं तो न्यूटिया यूनिवर्सिटी से किया था, वो एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है, <clears throat> ठीक है ना। तो बीएससी आपका तीन साल का कोर्स होता है, और तीन साल में आपका बहुत मतलब आपका जो क्या बोलते हैं इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन और नॉलेज बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा रहता है। ये तो हम बोलेंगे कि आप इवन कैप्टन, एक्स्ट्रा कैप्टन भी क्या करता है आपको ये भी पता होगा, each and every maritime law, ये वो बहुत कुछ। और ऊपर से आपको टाइम मिलता है, तीन साल आपको टाइम मिलता है सब चीज़ सही से पढ़ने के लिए। और इवन मेरीन इंजीनियरिंग का भी बहुत सब्जेक्ट रहता है, उसका भी आप बहुत कुछ सीख जाओगे मेरीन इंजीनियरिंग का भी। और नॉर्मली आपका फर्स्ट ईयर में ये रहता है, क्या बोलते हैं, मैथमेटिक्स रहता है, फिजिक्स रहता है। और और फीस का तो मतलब नॉर्मली हाँ नॉर्मली बीएनएस का ट्वेल्व लैक्स फोर्टीन लैक्स हम मेरे टाइम में तो ऐसा था।
फीस फी, दस से बीस दस से बीस लाख तक।
और अगर Best College, अच्छा कॉलेज बोलोगे तो हम तो बोलेंगे टीएमआई, तोलानी मेरीटाइम इंस्टीट्यूट, बहुत अच्छा कॉलेज है, टॉप है इंडिया में।
वो बेस्ट है।
और नहीं तो तो गवर्नमेंट जितना है आईएमयू सी दे के फिर आपका जो गवर्नमेंट।
और तोलानी के लिए अलग से एग्ज़ाम होता है, जैसे आई एम यू होता है सेम उसके लिए बीएससी के लिए एग्ज़ाम होता है टी एम आई सेट नाम से।
हम्म।
तो वो एग्ज़ाम अपीयर करें अगर आप बीएससी करना चाह रहे हैं तो।
हाँ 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 सही बोला, सही बोला।
तो एक most awaited question,
हम्म।
Deck cadet की सैलरी क्या है और इस, इसका प्रमोशन आगे कैसे, मतलब आगे सैलरी कैसे इंक्रीमेंट होगी?
हाँ भाई, तो देखो Deck Cadet का जो सैलरी है, आप Deck Cadet का नहीं मतलब नॉर्मल डेक साइड का, पहली बात तो आप ऐसा Deck Cadet जब ज्वाइनिंग करते हो तो आपको ट्रेनिंग का सैलरी मिलता है normally four hundred dollar, five hundred dollar, किसी किसी कंपनी में सेवन हंड्रेड डॉलर भी मिलता है। फिर उसके बाद एग्ज़ाम देके थर्ड ऑफिसर, थर्ड ऑफिसर में आपका ऐसे रहता है, हम डॉलर में नहीं बात करते, इसमें बात करते हैं रुपीज़ में। तो आपका सोचिए वन पॉइंट फाइव लाख से बढ़ते रहता है, वो टू पॉइंट फाइव भी होता है, कभी कभी किसी किसी में थ्री भी होता है एक्सपीरियंस्ड ऑफिसर्स के लिए।
इंडियन रुपीज़
फिर उसके बाद आता है second officer, three to three point five, four ऐसा टाइप का। फिर उसके बाद चीफ, चीफ का तो फाइव से टेन, अभी मतलब एक्सपीरियंस्ड है, मतलब आप फाइव के ऊपर ही पकड़िए चीफ ऑफिसर का नॉर्मली अच्छे कंपनीज में। और कैप्टन का तो टेन लैक्स, हाँ ten lakhs twelve lakhs captain का इतना ही है।
ट्वेल्व लाख।
बहुत अच्छा सैलरी है, सैलरी भाई बहुत अच्छा, फुल पैसे छापोगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है।
और ये और ये रेंज इसलिए आ रही है क्योंकि टाइप ऑफ कंपनी पे डिपेंड है कि कंपनी कैसी है और टाइप ऑफ वेसल पे।
हम्म।
अगर vessel gas carrier oil tanker तो आपकी सैलरी हाईएस्ट होगी, तो इसलिए सैलरी वेरी करती है, फिक्स नहीं होती।
हाँ हाँ ये भी बात है, वेरी करता है।
सो फ्रेंड्स दैट्स ऑल. अगर आपका कोई डाउट है तो शोविक का Instagram हैंडल मैं लिंक में डाल दूंगा, आप वहाँ से शोविक डायरेक्ट रील वगैरह बनाते हैं, फॉलो कर लेना, वहाँ पे रील आपको अप टू डेट मिलेगी।
हाँ भाई फॉलो कर लेना भाई। हम्म
और कोई भी क्वेश्चन है शोविक से डायरेक्ट पूछेगा।
हम्म।
So thank you friends, video को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बाकी सब आपको पता ही है। जल्दी से टेन के करवा दो। Thank you friends.
हाँ भाई सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर देना भाई।
<laughs>
और सही बोलने से this is something a bit of hard work, तो उसी के लिए बोलेंगे ब्रो वैल्यू देना, समझे, वैल्यू देना और कुछ नहीं बस। ठीक है भाई।
Thank you friends.